Hello friend, welcome to Gyaan plus UPPSC vacancy update. जी हाँ दोस्तों, हम उत्तर प्रदेश पीसीएस से संबंधित एक नई वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती 2023। जी हाँ दोस्तों, ये भर्ती काफ़ी दिनों से अटकी पड़ी हुई है। इसका स्टेटस क्या है, आखिर इस मामले में कोई अपडेट आ रही है तो अपडेट आ रही है तो क्या अपडेट आ रही है, तो इस पर चर्चा करेंगे हम। कृषि विभाग में जो बम्पर भर्ती हो रही है उसका स्टेटस इस समय क्या है, कब तक इसका विज्ञापन जारी होगा, तो इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। विज्ञापन जारी भी होगा या नहीं, फंसी किस प्रकार से वैकेंसी फंसी हुई है, आयोग क्यों जारी नहीं कर पा रहा है विज्ञापन, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा, तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। यहाँ पे आप साफ साफ देख पा रहे होंगे, फिर फंसा डाटा का पेच, घन चक्कर बने अभ्यर्थी। यहाँ पे देख सकते हैं कृषि प्राविधिक सहायक के चौंतीस सौ छत्तीस पदों पर शुरू नहीं हो पा रही भर्ती। जी हाँ दोस्तों, साढ़े तीन हज़ार के करीब पद हैं, फिर भी अभी भर्ती शुरू नहीं हो पा रही है। यूपीपीएससी के संशोधित डाटा को यूपी ट्रिपल एससी ने बताया अधूरा। जी हाँ दोस्तों, इन दो आयोगों, उत्तर प्रदेश संघ लोक सेवा आयोग जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग है और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का जो बीच का है, ये मामला फंसा हुआ है इन दोनों में। तो क्या मामला है, चलिए आपको दिखाते हैं। प्रयागराज से यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से हमारा उजाला के आउटलुक आउटकटिंग है। यहाँ पे देख सकते हैं कृषि प्राविधिक सहायक के चौंतीस सौ छत्तीस पदों पर भर्ती प्रक्रिया फिर अटक गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी ने कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती 2013 के 906 अभ्यर्थियों का जो संशोधित डाटा भेजा था, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी ने उसे अधूरा बताया है। दोनों आयोग के बीच डाटा के लेन देन में अभ्यर्थी घनचक बन गए हैं। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों के इन दोनों आयोग के चक्कर में परेशान अभ्यर्थी हो रहे हैं। किस प्रकार से देख सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी आया था। यहाँ पे देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुपालन में कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती 2013 में शामिल हुए 906 अभ्यर्थियों को नई भर्ती में शामिल किया जाना है। ये अभ्यर्थी ओवर हो, हो चुके हैं, नई भर्ती में इनसे अलग से आवेदन लिए जाएंगे, जिसके लिए एनआईसी के माध्यम से अलग सॉफ्टवेयर तैयार कराया गया है। यह पहली भर्ती बार यह भर्ती पहली बार यूपी ट्रिपल एस सी कराने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, यूपीपीएससी से अब यूपी ट्रिपल एस सी ये भर्ती कराएगा, जिसमें 906 पुराने अभ्यर्थियों को भी शामिल किया जाएगा। इससे पहले इस भर्ती की जिम्मेदारी यूपीपीएससी के पास थी। वर्ष 2023 का भर्ती यूपी ट्रिपल एस सी यहाँ पे यूपीपीएससी ने ही कराई थी।
तो यूपी ट्रिपल एस सी को इन अभ्यर्थियों से संबंधित पुराना डाटा चाहिए जो यूपीएससी के पास है। यूपीपीएससी ने पहली बार डाटा भेजा तो कहा कि डाटा निर्धारित प्रारूप नहीं है। जी हाँ दोस्तों, जो पहले भर्ती है ये यूपीपीएससी के थ्रू होता था, तो जो यू अब इस बार यूपी ट्रिपल एस सी ये भर्ती कराएगा। जी हाँ तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन के आयोग के माध्यम से इस भर्ती की प्रक्रिया पूरी होनी है। तो जो यूपीपीएससी से वो डाटा मांग रहा है, तो वो डाटा आप अधूरा बताया जा रहा है, ये उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का कहना है। यूपीपीएससी ने संशोधित डाटा तो भेज दिया, तब भी भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं किया गया। यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से वहाँ पे डाटा भेज दिया गया है, लेकिन भर्ती की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई है। जब अभ्यर्थी यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से जब अभ्यर्थी विज्ञापन के लिए धरना देने पहुँचे तो उनसे कहा गया कि दूसरी बार डाटा अधूरा है। यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से बताया गया कि कृषि प्राविधिक सहायक के चौंतीस सौ छत्तीस पदों पर नई भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया तब तक शुरू नहीं की जा सकती जब तक 906 के डाटा को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं हो जाती। जी हाँ दोस्तों, दस साल हो गए हैं, अभी तक भर्ती नहीं हो पाई है और यूपी ट्रिपल एस सी और यूपीपीएससी के बीच में मतभेद है। 906 अभ्यर्थी, पुराने अभ्यर्थी जो हैं उनको लेकर मतभेद है। तो आखिर कब तक ये भर्ती पूरी होगी? मीडिया प्रभारी विनोद गौर ने स्पष्ट किया है कि यूपी ट्रिपल एस सी ने जो डाटा मांगा था वह उपलब्ध करा दिया गया है। यहाँ पे कोई कह रहा है कि डाटा उपलब्ध करा दिया गया है, आयोग यूपी ट्रिपल एस सी कह रहा है कि डाटा सही से उपलब्ध नहीं कराया गया। इन्हीं चक्कर में वैकेंसी फंसी हुई है और अभ्यर्थी लगातार परेशान हो रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभ्यर्थियों का कहना है कि 10 वर्षों से कृषि प्राविधिक सहायक के पदों पर कोई भर्ती नहीं हुई है। डाटा के नाम पर पूरी भर्ती को लेकर रखा गया है। ऐसे में कई अन्य अभ्यर्थी भी विज्ञापन के इंतजार में ओवर हो रहे हैं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का कहना है कि आयोग सिर्फ एक दूसरे पर अपनी जिम्मेदारी टाल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सीधे सीधे देख सकते हैं आयोग किस प्रकार से बातों बातों में एक दूसरे पे आरोप लगा रहे हैं, लेकिन वैकेंसी पूरी नहीं हो पा रही है। उम्मीद करते हैं वैकेंसी जल्द से जल्द पूरी हो, विज्ञापन जल्द से जल्द जारी हो जाए। जैसे ही कोई आयोग की तरफ से ऑफिशियल अपडेट आती है या फिर कोई नई सूचना आती है वैकेंसी के बारे में या इसके विज्ञापन के बारे में, फ़िलहाल हम एक अपडेटेड वीडियो आपके सामने लाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।